इस इस मी सौरव आज की वीडियो के अंदर मैं आपसे शेर करने वाला हूँ ऐसे टिप्स जिससे आप जल से जल अपना फैट लोस कर सकते हो बट गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आई होप कि आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो आपके स्क्रीन के नीचे एक बटन होगा जिस पर लिखोगा सब्सक्राइब गाइस उस पर क्लिक करके आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको मेरे से एक affordable rate में personal training लेनी हो तो आप मुझे reach कर सकते हो sort of what's personal training at the rate gmail.com पे तो guys सबसे पहला tip है जो आपको हमेशा apply करना है जब भी आप अपने fat loss goal को achieve करना चाहोगे guys वो है calorie deficit guys जितनी में उने videos बनाई हैं खासकर fat loss related मैंने आपको बताए हमेशा कि अगर किसी को भी fat loss करना है उसको सबसे पहले calorie deficit में रहना है अगर आप इस principle को apply नहीं कर सकते है इस principle को follow नहीं कर सकते है तो guys आपका fat loss नहीं हो सकता guys calorie deficit का मतलब है कि आपको अपनी maintenance calories से कम calories consume करनी है तब ही आपका fat loss हो सकता है अब guys बात आती है कि कितना calorie deficit करें, कितनी calories कम करें, guys पहले आपको पता लगानी है कि आपकी maintenance calories कितनी है, फिर आपको 200 जा 300 calories ही कम करनी है, और उसको 2 weeks, 4 weeks बात हमेशा थोड़ा-थोड़ा कम करना है, ऐसे करके आपको calorie deficit diet create करनी है, और अगर आपको calorie deficit diet create करने में help चाहिए हो, तो आप मुझे reach कर सकते हो, sort of what's personal training at the rate gmail.com पे, guys tip number 2 है कि आपको low carbohydrates और high protein diet consume करनी है, guys अब बात आती है macro nutrients की, कि आपको कितना carbs, कितना protein और कितना fat consume करने है, guys जब भी बात आएगी fat loss की, तो मैंने observe करा है कि अगर आप low carbs diet consume करते हो, तो आपका fat loss जल से जल हो पाता है, अग अगर आपको अपना muscle pack करना हो, या फिर muscle retain करना हो fat loss के दोरान, तो आपको अपना protein intake भड़ा देना चाहिए, guys मैंने ये observe करा है कि हम Indians की diet जातर rich होती है, तो क्या होता है, जब हम अपना bulking phase में होते हैं, या फिर जब हम अपना weight gain कर रहे होते हैं, तो उस time क्या होता है, तो इसलिए अगर आपको fat loss करना है, सबसे बहले कोशिश करो कि आप अपनी diet को low carb में rich कर पाओ, जिससे guys जो आपकी body ने carbohydrates को store कर रखा है fat cells के अंदर, वो utilize हो, साथ के साथ आपका weight loss जलसल अचीव हो पाए, और guys protein intake बढ़ाने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि guys protein intake ब protein भी कम हो जाएगा, काब भी कम हो जाएगे, fat भी कम हो जाएगा, तो आपकी body muscle को भी utilize करने लगी, तो guys इसलिए अगर आपको fat loss के दौरान अपना muscle gain करना है, या फिर muscle retain करना है, तो कोशिश करो कि अपनी diet में protein जादा रखो, carbohydrates कम रखो, और fat को भी कम रखो, guys third tip है आपकी intensity intensity, guys अब जब भी आप work out करोगे, तो आपकी intensity हमेशा high रहने चाहिए, और guys cardio, guys अब जब भी आप work out करोगे, या फिर मैं आपको recommend करूँगा कि कम से कम हफते में 5 या 6 दिन cardio जरूर करो, slow cardio, high intensity cardio, दोनों को mix करो, guys मैं क्या करता हूँ, अपने work out को दौरान, मैं शुरूआत कर cardio से, उसके बाद मैं करता हूँ, अपनी weight training, और उसके बाद मैं slow intensity cardio से, अपना पूरा work out खतम करता हूँ, guys इस से मेरी body क्या करती है, इस से मेरी body एक तो ज़्यादा calories बन कर पाती है, साथ के साथ मैं muscle भी retain कर पाता हूँ, और guys मैं calorie deficit के अंदर भी असानी से रह पाता हूँ, guys अब बात करते हैं cardio की duration की, तो guys मैं जो अपना cardio करता हूँ, मैं 40 minutes cardio करता हूँ, slow cardio और 20 minutes करता हूँ, high intensity cardio, but guys मैं आपको recommend नहीं करूँगा कि आप इतना जादा cardio करो, guys क्योंकि मुझे बहुत जादा time हो चुका है training करते हुए, और अगर आप beginners हो, तो मैं आपको recommend करूँगा वो up जा पाए, ताकि आपकी body जासे जदा calories को बंद कर पाए, guys अब बात करते हैं abs के बारे में, तो guys abs हमारे एक ऐसे muscles होते हैं जो body जल्दी recover होते हैं, तो guys मैं आपको recommend करूँगा कि आपको अपने abdominal muscles को रोज train करना चाहिए, guys आप क्या कर सकते हो, आप alternate कर सकते हो, मतलब क कि आप एक दिन upper body abs कर सकते हो, दूसरे दिन आप lower body abs कर सकते हो, इससे आपकी body एक तो used to नहीं होगी, और साथ के साथ आपको सारे results मिल पाएंगे, guys मैं अपने routine में रोज abs record करता हूँ, कम से कम 10 minutes abs record करता हूँ, जो की टपाटा routine होता है, तो guys मैं आपको recommend करूँगा कि intensity हमे क्योंकि body weight करने से हमारी एक तो intensity जाद से जाद हाई रहे पाती है, साथ के साथ हमारे को abs muscle या फिर अपनी waste tone करनी होती है, ना कि उसके बढ़ाना होता है, guys जब भी आप किसी भी body part में, चाहे वो abs हो, या waste हो, अगर उसमें weight use करोगे, तो उसमें muscle आपका बढ़ेगा, तो guys अब मैं कोई आपको ऐसा magic product बताने नहीं वाला, जो कि आपको overnight results देदेगा, जो कि आपको stubborn fat remove करने में आपकी help कर सकता है, guys अभी तक market के अंदर कोई ऐसा supplement available नहीं है और है, तो आप मुझे बताओ, मैं अभी उसको use करूँगा, तो guys जो supplement में use करता हूँ guys, वो है caffeine, coffee, guys coffee consume क करने से क्या होता है, एक तो आपके mind का, आपकी body का concentration level बढ़ पाता है, साथ के साथ आपकी body में dopamine level ज्यादा increase हो पाते हैं, जिससे आपको ज्यादा अच्छा लगता है, साथ के साथ guys, आपकी body का metabolic rate increase होता है, जिससे guys, आपकी body calories burning capacity increase हो पाती है, guys तो caffeine में consume करता हूँ, वो हो caffeine intolerance हो जाएगी, तो guys इसलिए आपको इससे जादा caffeine consume करना नहीं चाहिए, और guys अगर आपकी body को caffeine बिल्कुल tolerate नहीं होता, आपको caffeine consume करता ही, वोमिट हो जाता है, तो guys मैं आपको recommend करूँगा कि आपको green tea choose करना चाहिए, इसके अंदर कम caffeine available होता है, और आपको इससे भी सारे benefits मिल सकते हैं, guys last tip है आपका sodium intake, अब guys भहुत सो लोगों के साथ क्या problem आ रही है, कि उन्होंने 10%, 12% तक fat loss कर लिया, बट तब भी उनका वैसा लुक नहीं आपा रहा, जैसा एक six pack look होता है, तो guys उसका reason हो सकता है, कि आपकी body में water return जादा हो रहा हो, guys उसको reduce करने के लिए साले भी reduce करने है, तब ही आपका sodium intake अच्छी तरह reduce हो पाएगा, guys दूसरी चीज़, आपको अपना water level increase करने है, guys अब भहुत से लोग क्या गलती करते हैं, कि वो पानी बिल्कुल छोड़ देते हैं, guys पानी बिल्कुल नहीं छोड़ना आपको, वो बस bodybuilders के लिए होता है, या फिर competitive bodybuilders के लिए होता है, guys आपको क्या करना है, आपको अपनी body को ज़्यादा पानी देना है, 3-5 liters पानी जरूर देना है, guys इससे क्या होगा, आपकी body में water की scarcity नहीं होगी, जिससे guys आपकी body water को retain नहीं करेगी, guys हमारी body बहुत smart होती है, वो तब ही चीज़े retain करती है, जब उसके अंदर वो कमी होने लगती है, तो guys आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी, आपको पानी बिल्कुल नहीं छोड़ना, उल्टा आपको पानी बढ़ाना है, आपको 3-5 liters पानी जरूर कंज्यूम करना है, जब आप अपने fat loss goal में होंगे, तो guys यह थे कुछ tips जो मै अपलाए करता हूँ अपने fat loss goal के दोरान, I hope guys कि आपको इसके कुछ help मिली होगी, guys see you in the next video and best of luck.